नमस्ते। आज की श्रृंखला का विषय है, परमात्मा के ट्रस्टी कैसे बने। स्पिरिचुअलिटी हमें ट्रस्टीशिप के एक बहुत ही सुंदर कॉन्सेप्ट से परिचय कराती है। सबसे पहले मुझ आत्मा को यह एहसास होता है कि एक स्पिरिचुअल बीइंग यानी कि मुझ आत्मा के पास विचारों, शब्दों, कार्यों, गुणों, शक्तियों, समय, भौतिक धन संपत्ति आदि के खजाने भरपूर हैं। हो सकता है कि पहले कई बार अनजाने में मैंने इन खजानों का दुरुपयोग किया होगा, लेकिन अब मैं आत्मा अपने परमात्मा से स्वयं के आध्यात्मिक उत्थान या अपने लॉन्ग टर्म बेनिफिट के लिए इनका सही ढंग से उपयोग करना सीखना चाहती हूँ, जिससे मैं उनके गाइडेंस के अनुसार इन खजानों का सही उपयोग ना केवल खुद को बल्कि दूसरों को भी हमारे ट्रूथ के करीब लाने के सकारात्मक उद्देश्य के लिए करता हूँ। एक ऐसी स्थिति जिसमें आत्मा शांति, आनंद, प्रेम, खुशी, पवित्रता, शक्ति और ज्ञान के अपने ओरिजिनल गुणों का अनुभव करती है और ऐसे करने से मुझे स्वयं के आध्यात्मिक आत्मविकास का अनुभव होता है। लेकिन जब कभी मैं इस उद्देश्य से भटक जाता हूँ, तब मैं आध्यात्मिक रूप से नीचे आ जाता हूँ या आध्यात्मिक रूप से विकसित नहीं हो पाता हूँ। लेकिन पहले की तुलना में यह एक अलग एहसास है, क्योंकि तब मैं इन खजानों के बारे में जानता ही नहीं था, परंतु अब इन सभी खजानों को अत्यधिक मूल्यवान वस्तु भी माना जा सकता है। और जब ये बताए गए आध्यात्मिक और भौतिक एनर्जी या संसाधन जो कि मेरे हैं या मैं उन्हें ओन करता हूँ, उनका यूज़ करता हूँ तो वे खजाने बन जाते हैं, क्योंकि अपने स्वयं और दूसरों के प्रति उनका सहयोग, सही उपयोग करके मैं अपने स्पिरिचुअल सेल्फ वैल्यू बढ़ा सकता हूँ, जिसके परिणाम स्वरूप मेरे जीवन के सभी भौतिक डायमेंशन की वैल्यू और उनमें मेरी सफलता भी बढ़ जाती है। तो यह महसूस करना महत्वपूर्ण है कि यह सभी खजाने मेरे अपने हैं और उनके सही उपयोग से मेरी स्वयं की आध्यात्मिक उन्नति की अपार संभावनाएँ हैं। लेकिन उनके साथ फिर अटैचमेंट होना बहुत स्वाभाविक हो जाता है, क्योंकि वे अपने हैं। इसलिए उनके साथ डिटैचमेंट बनाए रखना भी उतना ही ज़रूरी है, क्योंकि वे हमारे हैं और हम आसानी से उनके प्रभाव में आ सकते हैं, क्योंकि यह सभी जानते हैं कि जहाँ मोह होता है वहाँ अहंकार आ ही जाता है और इन खजानों का दुरुपयोग होने लगता है। तब इस स्थिति में ट्रस्टीशिप का कॉन्सेप्ट बहुत मदद करता है। परमात्मा हमें इन खजानों का ज्ञान, उनके उपयोग करने की विधि बताने के साथ हमारे बेनिफिट के लिए यह भी बताते हैं कि एक बार जब हमें यह एहसास हो जाए कि ये खजाने क्या हैं, तो हमें इन खजानों को उन्हें समर्पित कर देना चाहिए। और यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि यह समर्पण अदृश्य या अभौतिक है, ना कि भौतिक या विजिबल। एक बार जब यह खजाना हम परमात्मा को समर्पित कर देते हैं तो दुनियावी समर्पण की तरह यह खजाने वे अपने पास नहीं रहते, क्योंकि वे बेहद के दाता और निराकार या अशरीरी हैं और वे सभी खजाने हमें ही वापस लौटा देते हैं। देखा जाए तो इस समर्पण का भाव बहुत गहरा है, लेकिन सिर्फ मानसिक स्तर पर ना कि शारीरिक स्तर पर। लेकिन वे एक शर्त पर हमें ये खजाने वापस देते हैं, क्योंकि ये खजाने अब हमारे नहीं। तो समर्पण के बाद हमें उन पर अपने अधिकार की भावना को दूर करना होगा और एक ट्रस्टी बनकर उनकी देखभाल करनी होगी। हमें इन खजानों का उपयोग केवल परमात्मा द्वारा बताए गए उद्देश्य के लिए ही करना होगा कि स्वयं को और अन्य आत्माओं को उनके सत्य के स्थिति के करीब कैसे लाना है। क्या आप जानते हैं कि ट्रस्टी शब्द ट्रस्ट शब्द से लिया गया है? यहाँ परमात्मा की अपने बच्चों से ये चाहना या आशा है कि हम किसी भी समय, किसी भी कीमत पर इन खजानों की देखभाल व उपयोग करते समय उनके भरोसे को ना तोड़ें, क्योंकि खजाने भले ही हमारे पास हैं, लेकिन वे अब हमारे नहीं हैं, वे परमात्मा के हैं और हम सिर्फ आध्यात्मिक ट्रस्टी के रूप में इनकी देखभाल करते हैं। इस फिज़िकल दुनिया में ट्रस्टी शब्द का एक बहुत ही सामान्य उदाहरण है कि जब भी किसी ऐसे अमीर व्यक्ति की मृत्यु होती है जिसके पास अपना कोई उत्तराधिकारी नहीं होता है, तो वो अपनी इच्छा अनुसार ये सुनिश्चित करने के लिए कि उसकी संपत्ति का सदुपयोग हो, उसे किसी एक ट्रस्टी या ट्रस्टियों के समूह को सौंप देता है। एक दूसरा उदाहरण मंदिरों और वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के ट्रस्टियों का भी है। परमात्मा के प्रति अपनी आस्था, प्रेम और भक्ति में जो भी संपत्ति और आभूषण मंदिरों में चढ़ाए जाते हैं और लोगों द्वारा अपनी संपत्ति जो भी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को दान में दी जाती है, उन सब की देखभाल भी ट्रस्टियों के एक समूह द्वारा होती है।
इन सभी मामलों में यह पाया गया है कि एक ईमानदार ट्रस्टी उस संपत्ति को निर्देशानुसार संभालते हुए यह ध्यान रखता है कि यह धन या संपत्ति उसका नहीं है और धन संपत्ति के असली मालिक के विश्वास को बनाए रखने वाले व्यक्ति को ट्रस्टी कहा जाता है। ठीक इसी प्रकार प्रतिदिन अपनी दिनचर्या में हमें भी यह ध्यान रखना चाहिए कि मेरा मन, वाणी, कर्म, गुण, शक्तियाँ, समय, स्थूल धन आदि का खजाना परमात्मा की प्रॉपर्टी है। इनकी देखभाल करने के लिए मुझे यहाँ नियुक्त किया गया है और मुझे बस ट्रस्टी बन इनकी देखभाल करनी है। ऐसा करने पर हम परमात्मा की इच्छा व उनके निर्देश अनुसार सभी खजानों की देखभाल सकारात्मक तरीके से करके स्वयं के साथ दूसरों को भी ट्रस्टी होना क्या है, इस सत्यता के करीब लाते हैं। इससे हम इन खजानों से डिटैच रह पाते हैं और इसका फ़ायदा हमें जीवन में हर कदम पर होता है। शुक्रिया।